नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में जो Time and Work के हमने तीन पार्ट कंप्लीट कर लिए थे, जिसके अंदर हमने 34 क्वेश्चन जो है वो कर लिए हैं। अब इसके बाद हम 34 5 से लेकर 42 तक क्वेश्चन जो है इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। देखो, अपनी पिछली वीडियोस में जैसे मैंने सारे पार्ट्स यानी तीन पार्ट जो कराए हैं, उन पार्ट्स में मैंने ये बात बोली है कि जो Class Notes हैं Rakesh Yadav सर के, ये नए वाले Class Notes हैं। इसके अंदर क्वेश्चंस की जो संख्या है वो बढ़ गई है। हाँ, इसके अंदर आपको जो पुराने Class Notes के जो क्वेश्चंस हैं वो भी इसमें देखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि वो हट गए हैं, नहीं, क्वेश्चन की संख्या बढ़ गई है। जो यहाँ पर है आपको पिछले वाले क्वेश्चंस यानी कि जो पिछले वाले Class Notes थे उसके भी क्वेश्चंस में देखने को मिलेंगे। तो ऐसा नहीं है कि आप सोचेंगे यार ये वाला क्वेश्चन कहाँ गया, ये वाला क्वेश्चन इस क्लास नोट में तो ये यहाँ नहीं दिख रहा, तो आपको वो दिखेगा, लेकिन कहीं-कहीं पर भी आपको आगे जाके दिखेगा। कोई वहाँ पर मैंने जैसे कंपेयर किया था पुरानी Class Notes में कोई क्वेश्चन 19 नंबर के ऊपर है तो वो 30 या 32 के क्वेश्चन के ऊपर वहाँ पर पहुँचा हुआ है। तो इससे घबराना नहीं है, ये नए Class Notes को लेकर मैं आगे चल रहा हूँ। तो खैर वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल जो Time and Work हम कर रहे हैं यानी समय और कार्य, यहाँ पे एक फॉर्मूला है, एफिशिएंसी को अगर आप टाइम से मल्टीप्लाई करवा देंगे तो आपको वर्क मिल जाएगा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इसी फॉर्मूले को हमें यूज करते हुए आगे बढ़ना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं और अपना इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन या फिर कहें थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन जो हम इसके अंदर स्टार्ट करते हैं। देखिए, बोला गया है कि in a factory there are three shifts of work for a day. During the three shifts, the average working efficiency of worker is 80%, 70%, 50% respectively. A work is complete in 60 days by the group working in first shift. If the work is done in all the shifts, then how many days less are required to complete the work? Hindi में बोलें तो देखिए, एक किसी फैक्ट्री के अंदर तीन शिफ्ट के अंदर जो काम चलता है, इन तीनों शिफ्ट के दौरान जो मजदूरों की जो औसत कार्य क्षमता है वो क्रम से 80% है, 70% है और 50% है। मतलब कि मैं यहाँ पर फर्स्ट शिफ्ट ले लेता हूँ, यहाँ पर मैं सेकंड शिफ्ट ले लेता हूँ, यहाँ पर मैं थर्ड शिफ्ट ले लेता हूँ। इसमें जितने भी वर्कर्स हैं वो अपनी 80% की क्षमता से काम करते हैं। सेकंड शिफ्ट में वो 70% की क्षमता से काम करते हैं और थर्ड शिफ्ट के अंदर वो 50% की क्षमता से वो काम करते हैं। बोला गया है कि पहली शिफ्ट में काम करने वाले का एक जो समूह है, यानी कि जो ये फर्स्ट शिफ्ट की जो मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर, वो क्या करता है, उसके द्वारा 60 दिन में काम पूरा कर लिया जाता है। यानी अगर ये काम ये फर्स्ट शिफ्ट के लगे रहें 80% की क्षमता के साथ, तो ये जो लोग हैं वो 60 दिन के अंदर, 60 डेज के अंदर क्या है, वो काम खत्म कर देंगे। अगर तीनों शिफ्टों को अगर लगाया जाए तो बोलिए ये जो फर्स्ट शिफ्ट ने जो काम खत्म किया, तीनों मिलकर इस काम को कितने दिन में कर देंगे, तो ये बात बोली गई है। अब काफ़ी सारे बच्चे जो हैं परेशान हो सकते हैं इस एफिशिएंसी को लेकर कि यार ये 80% है, ये 70% है, ये 50% है, ये कैसे करें। तो इसको करने का एक तरीका ऐसा है, आप ऐसा मान लीजिए, इसको एफिशिएंसी ना मानकर ऐसे मान लीजिए कि भैया एक जो है ये वर्कर्स की संख्या है कि फर्स्ट शिफ्ट के अंदर वर्कर जो है वो 80 है। आप प्रतिशत क्यों नहीं मानेंगे? देखिए प्रतिशत या परसेंटेज ना मानने के पीछे रीजन ये है कि आप ये जो परसेंटेज लगाएंगे ना वो लास्ट में जाके वैसे ही कट जाना है, ठीक है, परसेंटेज तो वैसे ही कट जाएगा यहाँ पे, तो परसेंटेज को हटा दीजिए। आप मान लीजिए कि जो ये 80 है ना, ये 80%, ये 80 जो है ये वर्कर ही मान लो आप इनको, 80 वर्कर ही मान लो, ठीक है। यहाँ पर आप 70 वर्कर मान लो, यहाँ पर आप 50 वर्कर्स मान लो। अब बोला गया कि 80 आदमी मिलके 60 दिन में काम खत्म कर देते हैं। इसको ऐसे ले लो कि 80 आदमी मिलके 60 दिन में काम खत्म कर देते हैं। तो मैंने क्या कहा, एफिशिएंसी को, एफिशिएंसी को आप अगर टाइम से मल्टीप्लाई करवा देंगे, टाइम से अगर मल्टीप्लाई करवा देंगे तो आपके सामने क्या निकल कर आएगा, आपके सामने वर्क निकल कर आएगा। तो एफिशिएंसी आपके सामने है 80, यानी 80 लोग लगे हुए हैं और वो काम खत्म कर देते हैं 60 दिन में, तो आपके सामने काम निकल कर आया four hundred, four thousand eight hundred. अब बोला गया है कि तीनों लोग लग जाएं, मैंने कि तीनों शिफ्ट के लोग लग जाएं, तो ये जो 4800 यूनिट ऑफ वर्क है वो कितने दिन में खत्म होगा, बस ये पूछा गया। तो भाई साहब एक काम करिए ना, 80 इसके हो गए, 70 इसके हो गए, 50 इसके हो गए, तो कितने हो गए, 80 और 70 150, 150 और 50 कितना निकल कर आया आपके सामने, 200। तो ये 200 जो है आपके सामने निकल कर आई टोटल एफिशिएंसी, भाई तीनों शिफ्ट को मिलाकर। अब यहाँ पर आपके सामने जो वर्क दिया गया है वो है 4800, यानी 4800 यूनिट ऑफ वर्क है। तो देखिए 4800 यूनिट ऑफ वर्क है, इसको करने वाले कौन है भाई, ये 200 है, ये करेंगे, तो ये टोटल वर्क हो गया, ये टोटल वर्क हो गया, टी डब्ल्यू लिख देता हूँ, और टोटल एफिशिएंसी ये रही, इसको इसके नीचे ले आओ। तो देखिए ये जो फॉर्मूला है ना, ये जो फॉर्मूला है ये बहुत काम का है भाई। यहाँ से आप सारी चीज़ें निकालेंगे, वर्क आपके सामने गिवन है, एफिशिएंसी आपके सामने गिवन है, आप टाइम निकालेंगे। टाइम कैसे निकालेंगे, एफिशिएंसी इसके नीचे चली जाएगी, तो यही तो कर रहा हूँ। ये जो है ये आपके सामने 200 जो है ये एफिशिएंसी है, तो 4800 को हम डिवाइड कर देंगे 200 से, तो दो जीरो दो जीरो गई, इसको हमने कट किया, ये आ गया आपके सामने 24 डेज। भाई तीनों शिफ्ट के अगर लोग लग जाएंगे तो वो 24 दिन में उस काम को ख़त्म कर देंगे। तो ये हो गया आपके सामने 35वां क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ ये आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आते हैं अपने 36वें क्वेश्चन के ऊपर। सेम वही है, एक बार खुद अब मतलब एक बार ट्राई करके देखिए, आपसे ये क्वेश्चन हो जाएगा। चलिए एक बार वीडियो पॉज करिए और इसको ट्राई करिए।
ओके, उम्मीद करता हूँ कि आपको इस मतलब ये क्वेश्चन करने में मतलब जो भी प्रॉब्लम्स आई होंगी एटलीस्ट आपने उसको नोट डाउन तो किया होगा कि यहाँ पर मुझे दिक्कत आई है, और जिनका हो गया होगा तो वो काफ़ी अच्छी बात है। हाँ, ये हिंदी में नहीं है, टेंशन ना लेना। अगली बार जो क्वेश्चंस होंगे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को वो हिंदी में भी उपलब्ध करवा सकूँ। चलिए, यहाँ पर छत्तीसवें क्वेश्चन में बोला गया है कि in a factory same number of women and children are present. मान लीजिए कि एक फैक्ट्री है, एक फैक्ट्री है, उस फैक्ट्री के अंदर अगर एक ही वुमेन थी, एक से ही लेके चलेंगे हम, क्यों ज़्यादा लेकर चलें, एक ही वुमेन थी और उसी फैक्ट्री के अंदर सेम नंबर ऑफ चिल्ड्रन, एक ही चाइल्ड हुआ, एक ही चाइल्ड हुआ, तो बोला गया है वो प्रेजेंट है। वुमेन जो है छः घंटे काम करती है, भाई वुमेन जो है वो छः घंटे काम करती है, तो मैं यहाँ वुमेन लिख लेता हूँ, यहाँ चाइल्ड लिख लेता हूँ। वुमेन जो है वो सिक्स आवर्स काम करती है, सिक्स आवर्स काम करती है। चाइल्ड जो है ये बोला गया है फोर आवर वर्क्स, चाइल्ड जो है वो चार घंटे काम करता है, ये बात बोली गई, यहां तक समझ में आया, in a day. Okay, in festival season the workload increase by fifty percent. भाई कोई त्योहार आया, उस त्योहार में क्या कहा कि काम जो है वो पचास प्रतिशत बढ़ गया। Government laws do not allow children to work more than six hours per day. तो गवर्नमेंट के जो रूल हैं वो ये हैं कि भैया आपने काम तो है पचास प्रतिशत बढ़ा दिया, लेकिन जो एक बच्चा है वो छः घंटे से ज़्यादा काम नहीं कर सकता एक दिन के अंदर। ये आपके सामने जो है वो एक गवर्नमेंट के आदेश है। ओके भाई, मान लिया। If their efficiency are equal, बोला गया है कि एक आद-, एक औरत जितना काम कर सकती है उतना ही काम एक बच्चा भी कर सकता है, उनकी एफिशिएंसी सेम है, ठीक है। बस फर्क क्या आ जाता है, फर्क आ जाता है उनकी टाइमिंग में कि औरत जो है वो छः घंटे काम कर रही है और बच्चे कितने काम कर रहे हैं, चार घंटे काम कर रहे हैं, उनकी एफिशिएंसी सेम है, ठीक है। Work is done, if the efficiency is same equal and remain work is done by women, then how many extra hours days increase, कितने दिन या कितने घंटे जो इंक्रीज कर दिए गए भैया एक औरत के लिए पूछा गया। तो यहां पर आप देखिए भाई, एक औरत हमने मान ली कि भैया छः घंटे काम करती है, ये ऐसा बोला गया, एक बच्चा जो चार घंटे काम करता है, तो भाई दोनों मिले तो दोनों ने टोटल दस घंटे काम कर दिया, दोनों मिले दोनों ने कितना घंटे काम कर दिया, दस घंटे काम कर दिया। और मान लीजिए उन्होंने दस घंटे तक काम करके दस दिन तक वो काम किया, हर दिन दस घंटे काम कर रहे हैं, हर दिन द-, मतलब कि हर दिन काम करते करते दस दिन तक उन्होंने क्या किया, हंड्रेड यूनिट ऑफ वर्क कर दिया, हंड्रेड यूनिट ऑफ वर्क कर दिया। इसको आप छोटा ही मान सकते हैं, मैंने इसलिए बड़ा माना है थोड़ा सा ताकि आपको ये परसेंटेज में दिक्कत ना आए। ये जो परसेंटेज यहाँ पर दे रखे ना, अब इसका काम आता है। अब ये तो था नॉर्मल डेज, ठीक है, ये जो क्या था, ये जो था आपका नॉर्मल डेज के अंदर था, ये आ गया आपके नॉर्मल डेज में। अब क्या हुआ, यहाँ पर फेस्टिवल आ गया भाई, यहाँ पर जो है वो फेस्टिवल सीजन आ गया। तो फेस्टिवल सीजन के अंदर क्या हुआ, ये जो काम है, ये जो हंड्रेड यूनिट ऑफ वर्क है वो पचास प्रतिशत बढ़ गया, यानी इंक्रीज हो गया। पचास प्रतिशत इस हंड्रेड के ऊपर अगर मैं लगाऊंगा तो वो कितना बन जाएगा, एक सौ पचास यूनिट वर्क वर्क बन जाएगा। एक सौ पचास यूनिट ऑफ वर्क वो बन गया, ठीक है, एक सौ पचास यूनिट ऑफ वर्क बन गया। भाई काम तो फिर भी वो दस दिन ही करे हैं उन्होंने, काम तो उन्होंने फिर भी वो दस ही दिन में ख़त्म करना है, क्योंकि भैया लोड बढ़ा है, डेज आगे नहीं बढ़े। हाँ, बस इनके काम करने का जो आवर्स है वो बढ़ा दिया गया है, औरत का और एक बच्चे का। औरत का तो बोला गया है कि भाई साहब हमें निकालना है, बच्चे का बोला गया है छः घंटे। छः घंटे क्यों? क्योंकि as per the government laws भाई आप छः घंटे ही अलाउड कर सकते हैं, तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम उस बच्चे को कितना लगाएंगे, वो यहाँ पर लगाने की कोशिश करेंगे उनको छः घंटे, तो ये छः घंटे लगा दिया। तो औरत का हमें निकालना है, बच्चे का हमें गिवन है, वही दस दिन तक काम चलेगा। तो एक काम करिए, ये दस वहां पर नीचे चला जाएगा, तो क्वेश्चन मार्क प्लस में सिक्स इज इक्वल टू वो दस इसके नीचे जाएगा एक सौ पचास के, तो बचा कितना, पंद्रह। अब यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की अगर मैं वैल्यू निकालूं तो वो छः जो है यहाँ पर जाके, ये छः जो है यहाँ पर आके क्या हो जाएगा आपके सामने, एक मिनट, हम्म, ये छः जो है आपके सामने यहाँ पर आके क्या होगा, माइनस हो जाएगा, पंद्रह माइनस का छः। तो आपके सामने इस क्वेश्चन आवर की वैल्यू जो निकल कर आ गई वो नाइन आवर्स निकल कर आ गई कि एक लेडी जो है वो कितने अब काम कर रही है, वो नौ घंटे काम कर रही है। पहले कितने काम कर रही थी, छः घंटे काम कर रही थी। तो इन दोनों में डिफरेंस कितना आ गया भाई, इन दोनों बीच में डिफरेंस आ गया थ्री आवर्स का। तो यही पूछा गया है कि एक औरत का काम कितने घंटे बढ़ा दिया गया, कितना इंक्रीज कर दिया गया। तो यहाँ पर आपके सामने आंसर हो जाएगा ए, थ्री आवर्स। क्लियर हो गया। तो ये हो गया आपके सामने थर्टी सिक्स क्वेश्चन। अब आते हैं हम थर्टी सेवेंथ क्वेश्चन के ऊपर। ये क्वेश्चन आप लोगों को एक बार खुद ट्राई करना है, कोई मुश्किल नहीं है। एटलीस्ट आप ट्राई करेंगे तो आपके सामने वो चीज़ें निकल कर आएंगी कि आपको पता चलेगा कि यहाँ मुझे दिक्कत हुई है। एक आयाम मतलब देखिए, कोई भी क्वेश्चन अगर आप खुद ट्राई कर रहे हैं, मैं ये नहीं कहता हूँ कि आपको आए तभी आप ट्राई करिए, अरे आपको ना आए एक बार एटलीस्ट उसके ऊपर अपना दिमाग खर्च तो करिए। जब तक दिमाग खर्च उस क्वेश्चन पे नहीं होगा तब तक क्वेश्चन समझने का मुझे लगता है कि इतना बेनिफिट नहीं होता है, क्योंकि इंसान ठोकर खा के सुधरता है। इस चीज़ को समझ लेना, ये एक तरीके की ठोकर है। आपको अगर ये क्वेश्चन अटकता है, जब आप समझेंगे तो वो कभी आपके सामने ये अटकेगा नहीं। प्रैक्टिस करते रहिएगा। ओके, एक बार वीडियो पॉज करिए और फिर आप इसको क्वेश्चन को ट्राई करिए। चलिए उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने वीडियो पॉज की होगी और करने की कोशिश की होगी। तो यहाँ पर बोला गया है एक complete half as A complete half as much work as B in equal time. A जो है यानी ए बराबर समय में बी से आधा काम कर देता है, यानी बी से आधा काम कर देता है। मान लीजिए ए जो है एक घंटे में जितना काम कर रहा है, भाई बी जो है उसका आधा काम कर देता है एक घंटे के, ठीक है। मतलब कि एक घंटे में जितना उसने किया, जितना उसने किया उसका आधा काम बी ने कर दिया, ये बात बोली गई। कहाँ बोली गई? देखिए ए जो है वो बराबर समय लेता है बी से ही, लेकिन आधा काम करता है, आधा काम करता है। तो यहाँ पर अब देखिए ये एक से एक तो वैसे कैंसिल हो जाएगा, ये बी इसके नीचे आ जाएगा, यहाँ पर आपके सामने वन रह जाएगा, यहाँ पर आपके सामने टू रह जाएगा। ये जो आपके सामने निकल कर आई, ये निकल कर आई एफिशिएंसी, ये आपके सामने एफिशिएंसी निकल कर आई। फिर बोला गया C complete half as much work as A and B together in equal time. भाई सी जो है वही सेम सिचुएशन कि भैया सी जो है उतना ही टाइम लेते हैं जितना ए और बी लेते हैं, लेकिन काम वो हाफ करते हैं। मतलब कि वही सी ए और बी, भाई ये एक काम करते हैं तो ये दो काम करते हैं, लेकिन टाइम सेम ले लेते हैं, ये बात बोली गई है। तो यहाँ पर इसके सामने आपकी एफिशिएंसी ये बन गई। फिर बोला गया C alone can complete the work in forty days. C जो है वो उस काम को चालीस दिन में कर लेते हैं। भाई देखिए जो एफिशिएंसी की जो रेशो होती है वो टाइम की जो रेशो होती है उसकी जस्ट अपोजिट होती है, यानी कि ये टू बाय वन बनेगा। मान लीजिए ये जो है दो की वैल्यू यहाँ पर चालीस दी गई है, दो की वैल्यू चालीस क्यों दी गई है? बोला गया ना कि सी जो है वो अलोन जो है वो काम कंप्लीट कर देता है चालीस दिन के अंदर। तो यानी ये जो दो की वैल्यू है ये टाइम है, देखिए ये टाइम है, ये एफिशिएंसी है, एफिशिएंसी की रेशियो है, या एफिशिएंसी की फ्रैक्शन आपको यहाँ दी हुई है या टाइम की दी हुई है। तो टाइम में टाइम कैसे निकाल लिया भाई? टाइम निकाल लिया, जस्ट अपोजिट करना होता है एफिशिएंसी के, आपके सामने टाइम निकल कर आएगा। तो देखिए यहाँ पर आपके सामने टू की वैल्यू फोर्टी डेज दे रखी है, यानी कि टू यूनिट की वैल्यू क्या दे रखी है आपको, फोर्टी दे, फोर्टी दे रखी है। वन यूनिट की वैल्यू क्या आएगी? ओके जस्ट इसकी हाफ ही तो आएगी, यानी ट्वेंटी। तो यहाँ पर क्या निकल कर आएगा? ट्वेंटी निकल कर आएगा, ट्वेंटी डेज। ओके तो ए और बी की जो है वो कोई काम बीस दिन में कर देते हैं। देखिए ए और बी और यहाँ सी, ए और बी कोई काम 20 दिन में कर देते हैं, सी उस काम को 40 दिन में कर देता है। इन दोनों का अगर हम एलसीएम लेंगे तो 40 बनेगा, तो टोटल यूनिट ऑफ वर्क यही निकल कर आया, ये यूनिट ऑफ वर्क हो गया आपके सामने। अब पूछा गया गया है उसके ऊपर आते हैं, पूछा गया है then in how many days they all together complete the work. भाई इस 40 काम को अगर वो तीनों मिल जाएं तो उसको कितने दिन में कर पाएंगे? भाई जस्ट सिंपल सी बात है, सी की एफिशिएंसी आपको पता है 1 है, बी ए और बी की एफिशिएंसी आपको पता है 2 है, तो यहाँ से आप क्या करेंगे, इसको 3 से डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ आएगा 13 1/3 डेज। अब एक क्वेश्चन यहाँ पर एक जो सवाल ये उठता है वो ये कि सर यहाँ ये जो चीज़ दे रखी थी इसका क्या कोई लॉजिक हुआ? भाई इसका लॉजिक यहाँ पर आप देखेंगे ना, क्वेश्चन में ऐसा पूछा नहीं गया था। अगर आगे चल के ऐसा कुछ पूछ लेता तो हम इसमें क्वेश्चन जैसे कि भाई बताओ ए कितने दिन में काम कर देगा, तो अगर ये पूछ ले तो यहाँ पर इसकी चीज़ आ जाएगी, फिर पूछेगा बी कितने दिन में काम खत्म कर देगा, तो ये हेल्प करता है। वो कैसे हेल्प करेगा, तो देखिए ए और बी की एफिशिएंसी तो आपको पता चली 2 है। अब ए और बी की एफिशिएंसी क्या है, 2 है, वहीं पर ए की जो है वो 1 है और बी की जो है वो 2 है। भाई ये कैसे बांटा, इस 2 को ही डिवाइड कर दिया टू रेशो वन के अंदर, तो यानी ए की एफिशिएंसी क्या आएगी, ए की एफिशिएंसी आएगी 2 को आप मल्टीप्लाई करिए 2 से डिवाइड करिए 3 से, यानी फोर बाई थ्री यहाँ पर आ जाएगी। वहां पर क्या आएगी भाई, वहां पर आएगी आपके सामने टू बाई थ्री। ये बी की, ये ए की एफिशिएंसी है, ये बी की एफिशिएंसी है। अब कर लीजिए जैसे मतलब कि अब पूछा कि ए कितने दिन में काम करेगा, तो 40 है टोटल काम, ए की एफिशिएंसी कितनी है फोर बाई थ्री, ये 3 ऊपर चला जाएगा, यहाँ पर 10 आ जाएगा, यहाँ 30, तो 30 डेज में जो वो काम खत्म कर लेगा ये। तो अगर यहाँ पर देखिए टुगेदर पूछा था इसलिए मुझे इसकी जो डेटा है इसकी कोई जरूरत नहीं पड़ी। हाँ अगर इंडिविजुअल पूछता तो हमें इसकी जरूरत पड़ जाती है। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन हमारे सामने 38 जिसमें बोला गया है ए प्लस बी, देखिए वही है सेम, ऐसा नहीं है कि इसके अंदर कुछ अलग से ताम झाम दे दिया गया है, वही सेम क्वेश्चन है। ओके, यहाँ बोला गया है A plus B can complete a work in half the time of C. भाई ए बी जो है वो काम कर देते हैं कितने टाइम में, जितना सी ने लिया उसका आधा ले लेते हैं। मतलब मान लीजिए यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं, यहाँ सी है, यहाँ ए है, यहाँ बी है। एफिशिएंसी यहाँ मैं टाइम की बात कर रहा हूँ। भाई मान लीजिए इसने सी ने अगर 2 घंटे लिए हैं तो इसने कितना लिया, 1 घंटा लिया होगा। ओके, तो ये हो गया आपके सामने टाइम की। तो एफिशिएंसी की क्या वैल्यू निकल कर आएगी, एफिशिएंसी की वैल्यू निकल कर आएगी वन बाई टू, जस्ट इसके अपोजिट होती है टाइम की। कहाँ से निकाले भाई साहब, इस पहली लाइन से ही मैंने निकाल लिया। फिर बोला गया B plus C can complete the same work in 1/3 time of then A. भाई जो बी और सी कोई काम जो है वो कर देते हैं एक घंटे में जितना ये काम करते हैं उसके वन थर्ड टाइम में, मतलब कि आ, अरे क्या बोल रहा हूँ मैं, हाँ यहाँ पर बोला गया है B plus C can complete the same work in one third time of then A, मतलब ए ने जितना टाइम में काम किया उसके वन थर्ड में वो काम कर देते हैं। मतलब कि यहाँ पर बी बाय सी की अगर मैं वैल्यू की बात करूँ तो यहाँ ए हो गया। मान लीजिए ए ने अगर तीन घंटे में कोई काम किया होगा तो यहाँ पर इन्होंने कितनी देर में वो काम कर दिया होगा, एक में। अब इनकी एफिशिएंसी की बात करूँ तो यहाँ थ्री और ये वन आ गई। कैसे किया? अरे भाई मान लीजिए ना आप ए ने सपोज तीन घंटे में वो काम कर दिया और बी और सी उसके वन थर्ड में काम कंप्लीट कर देते हैं। इसका वन थर्ड क्या होगा, इसको वन थर्ड हम निकालेंगे तो एक ही तो निकल कर आएगा। तो यही वो लिखा है मैंने, ये टाइम हो गया आपके सामने, ये आपके सामने एफिशिएंसी आ गई। एफिशिएंसी जस्ट अपोजिट क्यों होती है, आप देखिए ना जरा भाई, एक ही बात थी, ये एक काम कर रहे हैं, ये मतलब कि ये इसको एक घंटा लग रहा है, इसको तीन घंटे लग रहे हैं, तो ऑब्वियसली इसकी एफिशिएंसी ज़्यादा रहेगी ना, जो ज़्यादा टाइम लेगा उसकी एफिशिएंसी कम होगी, जो कम टाइम लेगा उसकी एफिशिएंसी ज़्यादा होगी। तो यही रूल है। अब बोला गया है if they together complete the work in twenty days, भाई तीनों मिलकर, भाई तीनों मिलकर क्या है, A plus B plus C जो है कोई काम जो है वो ट्वेंटी डेज में वो कंप्लीट कर देते हैं, ट्वेंटी डेज में वो कंप्लीट कर देते हैं। तो बोला गया है कि in how many days they alone do the work, भाई बताइए कि वो अकेले अकेले उस काम को कितने दिन में करेंगे। तो यहाँ पर आपके सामने देखेंगे तो एक तो ये डेटा है आपके सामने, ठीक है, और एक ये आपके सामने डेटा दिया गया है, और तीसरा ये दिया गया है। तीन चीजें हैं आपके सामने और इन तीन चीजों से आपको एक क्वेश्चन सोल्व करना होगा। हिंदी में आपके सामने है, अब मैं निकालता हूँ इसको। देखिए यहाँ पर आपके सामने सी ए प्लस बी, यहाँ पर आपके सामने बी प्लस सी, यहाँ पर ए, ये दिया गया। तो ये फर्स्ट इक्वेशन मान लेता हूँ, इसको मैं सेकंड इक्वेशन मान लेता हूँ, ठीक है। मैं फर्स्ट इक्वेशन से बात कर रहा हूँ। फर्स्ट इक्वेशन में मैं इन तीनों को ऐड कर दूं तो भाई इन तीनों को ऐड करने का मतलब है A plus B plus C अगर मैं कर दूं तो क्या होगा भाई, क्या क्या होगा, सी की वैल्यू टू है, ए प्लस बी की वैल्यू वन, ओ, मतलब यहाँ पर एफिशिएंसी की बात करूँ, सी की वैल्यू वन है और ए प्लस बी की वैल्यू कितनी है, टू। तो एफिशिएंसी टोटल कितनी एफिशिएंसी निकल कर आएगी, तीन निकल कर आएगी। सर आप एफिशिएंसी क्यों निकाल रहे हो, एक बार थोड़ा सा धैर्य रखो, आपको समझ में आएगा एफिशिएंसी क्यों निकाल रहा हूँ। तो ये हो गया आपके सामने तीन एफिशिएंसी। फिर इस सेकंड इक्वेशन को अगर मैं लेके चलूं, इस सेकंड इक्वेशन को अगर मैं लेके चलूं तो यहाँ पर भी a plus B plus C तो है, तो यहाँ पर भी a plus B plus C भी तो है। तो इनकी अगर एफिशिएंसी मैं जोड़ूं, इसकी b प्लस सी की तीन और a की वन है, तो ये चार आ गया आपके सामने। क्लियर हुआ? अब देखो जरा भाई, ये a plus B plus C ये फर्स्ट इक्वेशन वाले, a b plus सी और ये ए, ये सेकंड इक्वेशन वाले है तो सेम ही ना, ऐसा नहीं है कि ये अलग आ गए वो अलग आ गए, है तो सेम ही बंदे, तो सेम बंदे हैं तो इनकी एफिशिएंसी भी तो सेम ही आनी चाहिए थी, इनकी एफिशिएंसी भी तो सेम आनी चाहिए थी। भाई यहाँ पर तो आपके सामने एफिशिएंसी तीन आ रही है, यहाँ पर आपके सामने एफिशिएंसी चार आ रही है, भाई गड़बड़ हो गया ना, क्योंकि ये तीनों A plus B plus C ये दोनों इक्वेशन वाले हैं तो सेम ही, कोई अलग अलग पार्टी तो नहीं है, ये तो सेम ही है। तो सेम है तो इनकी एफिशिएंसी अलग अलग क्यों आ रही है? और अलग आ रही है तो एक काम करिए ना, इनको आप सेम बना लीजिए। सेम कैसे बना लीजिए भाई, इस ऊपर वाले को, इस तीन को चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इस नीचे वाले चार को मल्टीप्लाई कर दिए तीन से, तो यहाँ पर बारह निकल कर आएगी, यहाँ पर बारह निकल कर आएगी, एफिशिएंसी सेम हो जाएगी। एफिशिएंसी सेम क्यों करनी है? क्योंकि भाई तीनों बंदे सेम ही हैं, कोई अलग नहीं है, कोई दो अलग अलग पार्टी नहीं है, यहाँ पे सेम ही है, ए बी सी और ए बी सी तीन दोनों इक्वेशन वाले सेम ही है, तो इसलिए मुझे उनकी एफिशिएंसी सेम करनी पड़ेगी। तो अगर मुझे इनकी एफिशिएंसी सेम करनी पड़ेगी तो इस सी की एफिशिएंसी फर्स्ट इक्वेशन में कितनी है भाई, वन है, तो वन की भी तो मल्टीप्लाई हो जाएगी फोर से। इस बी प्लस सी की एफिशिएंसी, ए प्लस बी की एफिशिएंसी फर्स्ट इक्वेशन में कितनी है, टू है, तो इस टू की भी मल्टीप्लाई हो जाएगी फोर से। तो यहाँ पर आप देखिए इनकी, इनका जो जोड़ है वो मल्टीप्लिकेशन कितना निकल कर आएगा, एट। यहाँ पर क्या आ जाएगा, एट, ओ एट नहीं, सॉरी सॉरी, यहाँ पर अरे ये पूरा का पूरा मैंने गायब कर दिया क्या, ओ शिट, कोई बात नहीं, इसको हम फिर से कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं फर्दनी सी चीज़ें लिख देता हूँ, तो ये हो गया आपके सामने, ओके रेड कलर से कर लेते हैं। देखिए फिर से समझा देते हैं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, गलतियाँ होती रहती हैं, टेक्निकल इश्यूज होते रहते हैं, कर लेंगे। Okay, A plus B can complete a half, मैं वही चीज़ें ले लेता हूँ, ये मैं सी ऊपर ले लेता हूँ, ये ए प्लस बी आ गया हमारे सामने। अगर सी दो घंटे में काम करता है, ए प्लस बी एक घंटे में काम कर देंगे। ये इनकी एफिशिएंसी हो, ये टाइम का हो गया, इनकी एफिशिएंसी की जो रेशो आएगी वो जस्ट इनके अपोजिट होगी, ये वन और ये टू होगी। सेम अगेन बोला गया है भाई, ए अगर तीन घंटे में काम करता है तो बी प्लस सी जो है उसको एक घंटे में कर देते हैं। ये इनकी टाइम की होगी, एफिशिएंसी की रेशो क्या होगी इनकी एफिशिएंसी, वो मतलब कि ये तीन घंटे में काम करता है, ये एक घंटे में काम करता है, तो एफिशिएंसी की रेशो हो जाएगी वन बाय थ्री। अब फिर मैंने कहा था ये फर्स्ट इक्वेशन हो गई, ये सेकंड इक्वेशन हो गई, तो फर्स्ट इक्वेशन में हमने लिया भाई A plus B plus C, तो यहाँ पर आपके सामने निकल कर आया इनकी एफिशिएंसी की जो जोड़ है वो तीन निकल कर आया। सेकंड इक्वेशन में हमने लिया भाई यहाँ पे a plus B plus C ये आपके सामने निकल कर आया चार। मैंने कहा जब दोनों ही इक्वेशन के जो बंदे सेम है तो इनको सेम कर लो ना, तो सेम कैसे करेंगे, इसको चार से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको चार से मल्टीप्लाई करेंगे। ये जो c की जो वैल्यू है वो वन है, इसको भी तो आप मल्टीप्लाई करोगे फोर से। ये a plus B की जो वैल्यू कितनी है टू है, इसको आप भी मल्टीप्लाई करोगे फोर से। तो यहाँ पर आपके सामने निकल कर आएगी इसकी वैल्यू तो एट और इसकी वैल्यू फोर, ठीक है। नीचे बात करें तो यहाँ पर देखिए इस c की वैल्यू b plus सी की वैल्यू यहाँ पर दे रखी है, कितनी दे रखी है, अरे कहाँ गया, तीन दे रखी है। तो देखिए इस तीन को हम मल्टीप्लाई कर दें किससे, फोर से। यहाँ पर आप देख, अरे यहाँ पर थ्री है, सच्ची गलती होगी, यहाँ पर थ्री है, इस थ्री की मल्टीप्लाई कर देंगे हम थ्री से, और यहाँ पर ए की वैल्यू दे रखी है आपके सामने वन, इस वन को मल्टीप्लाई कर देंगे हम थ्री से। तो यहाँ पर आपके सामने निकल कर आएगा थ्री, ये निकल कर आएगा नाइन। क्लियर हुआ आपके सामने अब। तो अब देखिए अब सारी चीज़ें हो जाएंगी क्लियर। अब पूछा गया कि अकेले अकेले वो कितने दिन में कर लेंगे। देखिए ए प्लस बी ये बारह काम, देखिए टोटल एफिशिएंसी तो इनकी निकल कर आई ना, A plus B plus C की कितनी बारह, बारह को आप काम मल्टीप्लाई कर दीजिए डेज से यानी ट्वेंटी, तो आपके सामने निकल कर आएगा two hundred forty unit of work. भाई एफिशिएंसी को मल्टीप्लाई कर दो टाइम से तो वर्क निकल कर आएगा, यही तो मैंने किया है। अब देखिए two hundred forty unit of work है, तो पूछा गया है कि अकेले अकेले वो उस काम को कितने में दिन में करेंगे। भाई यहाँ देखिए सी, ये देखिए ये ए है, ये बी है और ये सी है। बी की ए की एफिशिएंसी क्या है, तीन है। कैसे निकाला भाई, यहाँ निकाल ली थी उन्होंने। अब ऊपर देखिए ए प्लस बी की एफिशिएंसी कितनी है, एट है, जिसमें से ए कितना है, तीन है, तो बी कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। सी की एफिशिएंसी यहाँ पर आपने निकाल रखी है चार है। तो अब पूछा गया है कि बताइए वो तीनों अलग अलग दिन में मतलब ए कितने दिन में करेगा, बी कितने दिन में करेगा और सी कितने दिन में करेगा। भाई अगर इस चीज़ की अगर हम बात करें तो देखिए ये टू हंड्रेड फोर्टी है, टू हंड्रेड फोर्टी है, टू हंड्रेड फोर्टी यूनिट है, तो ए की एफिशिएंसी कितनी है, तीन है, बी की एफिशिएंसी कितनी है, पाँच है, सी की एफिशिएंसी कितनी है, चार है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम करेंगे, इस तीन ने डिवाइड कर दिया इस टू हंड्रेड फोर्टी को, तो यहाँ आया एट्टी डेज। यहाँ पर इसको डिवाइड किया यहाँ पर तो ये निकल कर आया four eighty, forty, four hundred forty eight यहाँ पर आया, ये आया आपके सामने सिक्सटी। तो ये आपके सामने इंडिविजुअल निकल कर आए, इन लोग कितना कितना टाइम लेंगे अगर अलग अलग वो काम करते हैं। तो उम्मीद है ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अब चलते हैं अपने थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन के ऊपर। अब थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन में पूछा गया है कि ए प्लस बी जो है वो किसी काम को जब करते हैं तो वो 40% कम समय लेते हैं सी से, जबकि बी प्लस सी किसी काम को जो करते हैं वही सेम जो काम है वो 60% कम समय लेते हैं ए से। तो बताइए अगर वो किसी काम को मिलकर करते हैं तो 20 दिन में कर देते हैं, तो कितने दिन में वो अकेले अकेले उस काम को करेंगे? तो ये बोला गया, इसको ले लेते हैं भाई, ऐसे कर लेते हैं। मान लीजिए फर्स्ट लाइन से आते हैं, ये सी है, ये ए प्लस बी है, वही सेम कॉन्सेप्ट जो हम करके आए। मान लीजिए सी जो है वो 100 घंटे लेता है। 100 घंटे क्यों मिल भाई? 100 घंटे इसलिए ताकि आपको परसेंटेज में दिक्कत ना आए। देखिए 100 में से 40% अगर निकालेंगे तो 40 ही निकल कर आएगा, वो इजी रहता है इसलिए। खैर मान लीजिए सी जो है वो 100 घंटे में करता है, तो ए प्लस बी कितने देर में करेंगे भाई? उससे कितना 40% कम लेंगे, यानी वो 60 घंटे कम लेंगे। 60 घंटे कम लेंगे तो इसको अगर हम काटे पीटेंगे तो ये 5, ये 3, फाइव बाई थ्री, ये टाइम की टाइम की जो है वो रेशियो निकल कर आई फाइव बाई थ्री। भाई आपको क्या चाहिए? आपको एफिशिएंसी चाहिए। एफिशिएंसी क्या होती है? जस्ट इनके अपोजिट होती है, तो यहाँ 3 आएगा, यहाँ 5 आएगा। क्लियर हुआ? अब आगे बोला गया भाई बी प्लस सी जो है वो उसी काम को करने में 60% कम समय लेते हैं ए से। आप एक काम करिए, ये ए रहा, ये बी प्लस सी रहा, भाई ए जो मान लीजिए 100 घंटे लेता है, बी प्लस सी इस ए से, इस ए से 60 घंटे कम लेंगे, 60% कम लेंगे, तो इसका 60% निकालेंगे तो 60 होगा, इसमें से माइनस करेंगे यानी 40 घंटे में काम कर देंगे। ये मैंने 60 क्यों नहीं लिखा भाई? यहाँ पर आप देखिए ना, 60% कम समय लिया, मान लें कि 100 घंटे में लिया काम किया ए ने, उससे 60% कम समय लिया, तो पहले तो इसका 60% निकालेंगे तो इसका 60 ही निकल कर आएगा। ये 60 कम लिया है तो 60 कम लिया यानी 100 था, 60 कम लिया तो कितना लिया होगा? 40 लिया होगा, तो इसलिए 40 लिखा है। तो यहाँ पर 0 से 0 काटेंगे, 5, यहाँ पे 2। ये टाइम की बात आई। अब एफिशिएंसी की बात करूँ, जस्ट इसके अपोजिट हो जाएगी यहाँ पर। क्लियर हुआ? अब मैं क्या कह रहा हूँ, इसको फर्स्ट इक्वेशन मान लीजिए, इसको सेकंड इक्वेशन मान लीजिए, ओके, और इसको एक बार हम रफ कर देते हैं। अब इसी को हम आगे बढ़ा लेते हैं। देखिए फर्स्ट इक्वेशन में देखिए वही है तो वही ना, A plus B plus C, A plus B plus C को अगर मैं ऐड करूंगा तो यहाँ पर है 3 और 5, यहाँ पर निकल कर आएगी 8। सेकंड इक्वेशन में हम लेते हैं, सेकंड इक्वेशन में आपके सामने है A plus B plus C, ये निकल कर आएगी 2 और 5 को आप ऐड करोगे तो 7। तो देखिए ये दोनों इक्वेशन की अगर मैं बात करूं, हैं तो सेम ही बंदे, हैं तो सेम ही बंदे, मतलब कि ये A plus B plus C है तो सेम ही, मतलब टीम के या एक ही हैं। यहाँ पर ये फर्स्ट टीम की बात कर लो, सेकंड टीम की बात करो, खेल तो दोनों तीनों खिलाड़ी सेम ही टीम में रहे हैं, मतलब कि दोनों टीम में ही खेल रहे हैं सेम खिलाड़ी। तो इसका मतलब ये हुआ कि भैया इनको सेम करना पड़ेगा, सेम करना पड़ेगा तो एक काम करो ना, इसको सेवन से मल्टीप्लाई कर दो, इसको एट से मल्टीप्लाई कर दो। यहाँ पर सी की जो वैल्यू कितनी है, यहाँ पर सी की वैल्यू है थ्री, इसकी थ्री है, और यहाँ पर इन दोनों की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर फाइव है। तो ये थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा सेवन से, ये फाइव मल्टीप्लाई हो जाएगा सेवन से, तो यहाँ पर इनकी वैल्यू आपके सामने निकल कर आएगी थर्टी फाइव, ये आएगी आपके सामने twenty one. Okay, total fifty six आएगी। ओके, तो अब यहाँ पर आप देखिए इस सेकंड इक्वेशन में, सेकंड इक्वेशन में ए कितना है, ए तो आपको दे रखा है टू, टू की मल्टीप्लाई हो जाएगी एट से, बी प्लस सी कितना दे रखा है फाइव, फाइव की मल्टीप्लाई हो जाएगी एट से। तो यहाँ पर एट को अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये निकल कर आएगा आपके सामने सिक्सटीन, ये फाइव को एट से मल्टीप्लाई करेंगे आपके सामने फोर्टी। तो देखिए अकेले अकेले पूछा है, तो यहाँ देखिए ए प्लस बी की वैल्यू मैं यहाँ लिख लेता हूँ, ये ए है, ये बी है, ये सी है। सी की तो भाई साहब इन्होंने बता दी ट्वेंटी वन है। अब ए की हमारे सामने आ गई सिक्सटीन है। ये देखिए ए प्लस बी की वैल्यू आपके सामने दे रखी है थर्टी फाइव, तो बी की वैल्यू क्या होगी सिक्सटीन, इसमें से अगर मैं माइनस करूंगा तो ये आपके सामने आएगा नाइनटीन, तो ये रहा नाइनटीन। पूछा क्या गया है यहाँ पर, तो पूछा गया है दे अलोन, यहाँ पर हिंदी में बोला गया है बी अकेला कितना दिन में काम करेगा। तो आप इससे आप लगा सकते हो कि कौन कितने दिन में काम करेगा, ये आपके सामने जो है वो क्वेश्चन निकला हुआ है। तो देखिए छप्पन उनकी टोटल एफिशिएंसी है, उसको मल्टीप्लाई करवा दो आप डेज से यानी टाइम से, तो आप इसको टाइम से मल्टीप्लाई करवा देंगे, तो टाइम से आप मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये निकल कर आएगा ग्यारह सौ बीस यूनिट ऑफ वर्क। अब ए कितने दिन में करेगा ग्यारह सौ बीस डिवाइड बाय सिक्सटीन, बी कितने दिन में करेगा ग्यारह सौ बीस डिवाइड बाय उन्नीस, सी कितने दिन में करेगा ग्यारह सौ बीस डिवाइड बाय इक्कीस। तो आप देख लीजिए ये क्वेश्चन आपके सामने कैसे सॉल्व होगा। तो ये हो गया आपके सामने थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन। अब आते हैं हम चालीसवें क्वेश्चन के ऊपर। देखिए चालीस, इकतालीस और बयालीस तीनों क्वेश्चन सेम है। एक क्वेश्चन आपको करवा देता हूँ, आपको इकतालीस और बयालीस क्वेश्चन खुद करना होगा। क्यों करना होगा? देखिए क्वेश्चन कितना समझ में आया ये तभी पता चलता है जब आप खुद उसे ट्राई करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इस क्वेश्चन को पढ़िए, वीडियो पॉज करिए, एक बार खुद ट्राई करने की कोशिश करिए। तो चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए बोला गया है A plus B, A plus B जो है वो किसी काम को आठ दिन में कर देते हैं।
देखिए यहाँ पर कहाँ गया, बोला गया ए प्लस बी किसी काम को आठ दिन में कर देते हैं। अगर ए और बी वर्क करें twice and one third of their efficiency respectively, लिखना भूल गया, बोला गया यानी कि ए अपनी क्षमता का दो गुना और बी अपनी क्षमता का एक बट्टे तीन गुना अगर काम करे तो काम जो है वो छः दिन में कंप्लीट हो जाता है। तो बताइए कि ए जो है उस काम को कितने दिन में कंप्लीट कर लेगा। हिंदी के अंदर भी ऐसा लिखा है। यहाँ पर अब देखिए मैंने क्या कहा, एफिशिएंसी मल्टीप्लाई में time is equal to work, ये ऐसे काम होते हैं। तो एफिशिएंसी को टाइम से मल्टीप्लाई करा तो आपके सामने वर्क निकल कर आएगा। तो यहाँ देखिए, यहाँ है ए प्लस बी जो है वो आठ दिन में कर देते हैं। मान लीजिए ए प्लस बी की कोई भी एफिशिएंसी हो, ठीक है, मान लीजिए ए प्लस बी की कुछ भी एफिशिएंसी हो, वो दोनों मिलके काम कर रहे हैं, वो दोनों मिलके काम कर रहे हैं तो कितने दिन में काम खत्म हो रहा है, आठ दिन में काम खत्म हो रहा है। तो टोटल वर्क तो ये निकल कर आया ना आपके सामने, टोटल वर्क तो ये निकल कर आया। अब आगे बोला गया कि ए अगर अपनी क्षमता का दो गुना काम करे, यानी ए अपनी क्षमता का जो भी कर रहा था उसको दो से मल्टीप्लाई कर दो, प्लस बी अपनी क्षमता का वन थर्ड मल्टीप्लाई करें, बी अपनी क्षमता का वन थर्ड मल्टीप्लाई करें, इसको वन थर्ड से मल्टीप्लाई कर दो, तो वो जो है उस काम को छह दिन में कर पाएंगे। अब इस क्षमता से दोनों मिलकर उस काम को छह दिन में कर पाएंगे, तो ये भी टोटल वर्क हो गया, ये भी टोटल वर्क हो गया। अब आपको पता है काम तो सेम है ना, ये वाला जो टोटल वर्क है, ये वाला जो टोटल वर्क है वो सेम ही तो है, अलग थोड़ना है। अब देखिए, अब यहाँ पर हम निकाल लेते हैं, यहाँ हम एक मिनट, यहाँ आया आपके सामने फोर, यहाँ आया थ्री। अब ये थ्री अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, ये फोर यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ आएगा फोर ए फोर बी, यहाँ आएगा सिक्स ए प्लस बी, ये थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, यहाँ थ्री आएगा तो ये कट हो जाएगा। ओके, तो ये आ गया। अब एक काम करिए, इस बी को यहाँ पे लेके आइए, इस ए को यहाँ पे लेके आइए, तो फोर में से फोर बी में से एक अकेला बी चला जाएगा तो यहाँ बचेगा थ्री बी। अब यहाँ इस सिक्स ए में से चार ए चला जाएगा तो कितना बचेगा, टू ए बचेगा। अब ये ए नीचे आ जाएगा, ए नीचे आ जाएगा और ये थ्री यहाँ चला जाएगा, तो बी बाय ए आपके सामने निकल कर आएगी टू बाय थ्री। तो ये एफिशिएंसी निकल कर आ गई, ये आपके सामने एफिशिएंसी निकल कर आ गई। अब बोला गया ए अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप टोटल काम निकाल लीजिए। टोटल काम कैसे निकलेगा भाई, आपको ए की एफिशिएंसी पता है, आपको बी की एफिशिएंसी पता है और टाइम से मल्टीप्लाई कर दीजिए। ए की एफिशिएंसी कितनी, तीन, बी की एफिशिएंसी कितनी, दो, यानी पाँच की एफिशिएंसी से अगर वो आठ दिन काम करेंगे तो फोर्टी यूनिट ऑफ वर्क बनेगा।
40 यूनिट ऑफ वर्क बनेगा। तो पूछा गया सी उस काम को कितने दिन में करेगा, जस्ट सिंपल है भैया, 40 डिवाइड बाय में 3, तो 13 वन बाय थ्री डेज। क्लियर। तो ये हो गया आपके सामने क्वेश्चन 14। अब चलते हैं हमारे 41 क्वेश्चन के ऊपर। बोला गया है, अरे मेरा नाम आ गया, Ajay along with Vijay do a work in 10 days. If Ajay do a work in one half, uh, half efficiency and Vijay do 5 time of his efficiency, then they complete work in 50% of time. How many days Vijay complete the whole work? भाई सिंपल सी बात है कि अजय और विजय दोनों किसी काम को 10 दिन में करते हैं। अगर अजय अपनी क्षमता का हाफ काम करे, हाफ क्षमता से काम करे, और विजय अपनी क्षमता का 5 गुना काम करे, तो वो दोनों मिलकर 50% कम समय में काम पूरा कर लेते हैं। 50% किसका भाई, जो आपको सामने काम दिया गया और टाइम दिया गया था, ये देखिए 10 डेज है, तो 50% इसका कितना होगा, 5 डेज होगा। तो पहली चीज़ तो हमारे सामने आ गई। पूछा गया कि कितने दिनों में विजय उस काम को कंप्लीट कर देगा। तो एक काम कर लीजिए ना, ये हो गया आपके सामने अजय, ये हो गया आपके सामने विजय, ये दोनों मिलकर, ये दोनों मिलकर किसी काम को 10 दिन में कर देते हैं। तो ये आपके सामने जो निकल कर आया, ये तो आपके सामने निकल कर आया टोटल वर्क, ये आपके सामने टोटल वर्क निकल कर आया। अब बोला गया कि भाई जो अजय है, ये जो अजय है वो अपनी क्षमता का हाफ यूज करे, मतलब अपनी क्षमता हाफ यूज करे, और जो विजय है वो अपनी क्षमता का 5 गुना यूज करे, 5 गुना, ठीक है। तो ये दोनों मिलकर उस काम को 5 दिन में कर लेंगे। 5 दिन कहाँ से आया भाई, बोला है ना 50% कम समय लेंगे, इससे 50% कम लेंगे ना, तो 5 डेज यहाँ आ गया। क्लियर। अब ये जो आपके सामने जो निकल कर आया ना, ये वाली जो चीज़ निकल कर आई, ये जो टोटल वर्क निकल कर आया, ये सेम ही तो है भाई, ये वाला और ये वाला जो वर्क है वो सेम ही तो है। मैं इनको इक्वल रख देता हूँ, इक्वल रख देता हूँ। इसने इसको काट दिया, यहाँ 2 आया, ये 2 अंदर मल्टीप्लाई हो गया, तो ये उठ गया 2 अजय 2 विजय। यहाँ पर कुछ है नहीं एफिशिएंसी हमारे पास मल्टीप्लाई करने को, बाहर कुछ है नहीं मल्टीप्लाई करने को, तो यहाँ क्या आ गया, Ajay by 2 plus 5 Vijay. अब ये 2 विजय यहाँ चला जाएगा, ये अजय बाय 2 यहाँ आ जाएगा। तो देखिए Two Ajay minus Ajay by two is equal to five Vijay minus का टू विजय। तो यहाँ पर आपके सामने निकल कर आएगी, क्या वैल्यू निकल कर आएगी, थ्री, थ्री विजय। तो इसको ऐसे ले लीजिए, ये टू माइनस का वन बाई टू है तो इनका एलसीएम लेंगे टू, यहाँ फोर, यहाँ one is equal to three by two. तो यहाँ पर के सामने निकल रहेगा three Ajay three by two is equal to ये। तो यहाँ पर ये विजय इसके नीचे ले आओ, विजय इसके ऊपर नीचे ले आओ, मतलब कि A J A Y Ajay divide by Vijay. ये जो थ्री था वो नीचे आ जाएगा, ये टू जो है ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ देखिए three divide by three into में टू, यानी कि टू बाय वन। ये जो आपके सामने निकल कर आए, ये एफिशिएंसी की रेशियो निकल कर आई। एफिशिएंसी की रेशियो निकल कर आ गई तो आप टोटल वर्क निकाल लीजिए। यहाँ पर अजय की एफिशिएंसी टू है, विजय की एफिशिएंसी वन है, दोनों को ऐड करिए थ्री बनेगा, मल्टीप्लाई करिए टेन से तो थर्टी यूनिट ऑफ वर्क जो है आपके सामने निकल कर आएगा। पूछा गया है विजय इस काम को कितने दिन में करेगा, विजय की एफिशिएंसी वन है तो वो थर्टी डिवाइड बाय वन, तो वो थर्टी डेज ही जो है वो इसको कंप्लीट करने में ले लेगा। ये हो गया आपके सामने फोर्टी वन क्वेश्चन क्लियर। और फोर्टी टू क्वेश्चन जो है वो भी सेम है। देखिए मैं पहले ना फोर्टी क्वेश्चन ही लेके आने वाला था, फिर मैंने देखा कि forty one, forty two same forty जैसे ही क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इनको इंक्लूड किया। अब मैं आने वाली वीडियोस के अंदर क्वेश्चंस की जो क्वांटिटी है वो कम रखूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि बहुत लेंथी वीडियो बने, आप उस वीडियो को देखें, आपके लिए वही कहीं ना कहीं बर्डन बन जाए। कम क्वेश्चंस रखेंगे, आपको बेहतर तरीके से समझाया जाएगा। वीडियो अगर शॉर्ट भी बनेगी तो उससे मुझे कोई दिक्कत नहीं, आप लोगों को वो समझ में आ जाएगी। तो चलिए अब बोला गया है two workers A and B working together can complete a job in five days. वही सेम क्वेश्चन है। If A work twice as efficiently as he actually did and B work one third efficiently as he actually did, then the work would have been completed in three days. A alone can complete the work in how many days? भाई क्वेश्चन हिंदी में आपके सामने दिया गया है कि दो आदमी हैं ए प्लस बी किसी काम को पाँच दिन में कर देते हैं। अगर ए अपनी क्षमता का दो गुना यूज़ करे और बी अपनी क्षमता का वन थर्ड यूज़ करे तो टोटल जो काम है वो तीन दिन में ख़त्म हो जाता है। है तो वही ना। तो यहाँ पर आप देखिए मैं लिख रहा हूँ, एक minute, okay okay, A plus B जो है स्टार्टिंग में तो काम करते हैं पाँच दिन के अंदर वो काम कंप्लीट कर देते हैं, लेकिन अब ए अपनी क्षमता का दो गुना यूज़ करे, बी अपनी क्षमता का वन थर्ड यूज़ करे, तो उस काम को वो तीन दिन में कर देते हैं। तो यहाँ पर फाइव ए प्लस में फाइव बी is equal to ये थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई आएगा, सिक्स ए प्लस बी आ जाएगा। तो एक काम करिए, इस बी को यहाँ पे लेके आइए, इस ए को यहाँ पे लेके आइए, यहाँ आएगा four B is equal to one A. अब ए नीचे आ जाएगा, ये फोर यहाँ चला जाएगा, बी बाई ए आ गया आपके सामने वन बाय फोर। ये आ गया आपके सामने एफिशिएंसी, एफिशिएंसी आ गया आपके सामने तो रख दीजिए, ए फोर है बी वन है, तो यहाँ पर आपके सामने के सामने है पाँच गुना पाँच यानी पच्चीस यूनिट ऑफ वर्क। पूछा गया गया है ए कितने दिन में करेगा, तो पच्चीस के नीचे आप क्या लगा दीजिए, फोर से इसको डिवाइड कर दीजिए, six one by four days जो है वो ए लगा लेगा। बी कितने दिन लगा लेगा भैया, बी तो पच्चीस दिन पूरे लगा लेगा। क्लियर हुआ आपके सामने, यो आपके आप सामने फोर्टी सेकेंड क्वेश्चन। तो उम्मीद करता हूँ कि जो आज की जो वीडियो है वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आई होगी। समझ में आई तो मुझे कैसे समझा सकते हैं, ऑब्वियसली नीचे वीडियो के एक लाइक का जो बटन है वहाँ पर प्रेस करके सब्सक्राइब करके चैनल को, और कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, आप जो है कमेंट करके अपनी प्रॉब्लम मुझे बता सकते हैं। और हाँ, पीडीएफ के लिए तो मैं स्टार्टिंग में ही बताता हूँ, वो बताना भूल गया, अब बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.